नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ka Mudda. मैं हूं आपके साथ दीपाली। भारत चीन विवाद के बीच गतिरोध बढ़ता जा रहा है। हालांकि प्रधानमंत्री ने सर्वदलीय बैठक के जरिए इस विवाद को सुलझाने की कोशिश की थी, लेकिन हालात जस के तस हैं। बल्कि अब विपक्ष इस बात को लेकर सवाल जरूर उठा रहा है कि पीएम कहां की भारत की सीमा में ना कोई घुसा है और ना घुसा है, और ऐसे में हमारे सैनिक कैसे शहीद हो गए, जिसको लेकर बीजेपी कांग्रेस पर हमलावर हो गई है। यानी सीमा विवाद को सुलझाए बगैर राजनीति और आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो चुका है। उधर चीन लगातार ये कह रहा है कि गलवान उसका है। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि आखिर गलवान है किसका।
भारत और चीन के बीच विवाद का इतिहास जमे हुए पानी की तरह है, जिस पर बस उम्मीद फिसलती है, नतीजे नहीं। चीन ने 58 साल में चौथी बार भारत के साथ बड़ा विश्वासघात किया है। वजह फिर वही सीमा विवाद, जिसके बाद से अब हालात तनावपूर्ण बने हुए हैं। इस बीच प्रधानमंत्री ने एलएसी के हालात को साफ करते हुए कहा, भारत में ना कोई घुसा है और ना ही हमारी पोस्ट कब्जे में ली गई है। जिसके बाद सवाल उठने शुरू हो गए, लेकिन उससे पहले आपको पीएम की कही बात सुनाते हैं।
न वहां कोई हमारी सीमा में घुस आया है, न ही कोई घुसा हुआ है, न ही हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कब्जे में है। लद्दाख में हमारे 20 जाबाज शहीद हुए, लेकिन जिन्होंने भारत माता की तरफ आंख उठाकर देखा था, उन्हें वो सबक सिखाकर गए। उनका ये शौर्य, ये बलिदान हमेशा हर भारतीय के मन में अमिट रहेगा।
पीएम के इस बयान के बाद सवाल उठने लाजमी थे। सवाल ये कि जब हमारी सीमा में कोई नहीं आया तो हमारे सैनिक शहीद कैसे हो गए? क्या हमारे सैनिक सीमा पार कर दूसरी तरफ गए थे? सवाल ये भी है कि क्या वो बातें गलत थी जिसमें कहा जा रहा था कि भारत चीन के बीच मिलिट्री लेवल की बातचीत चल रही है। देश के रक्षा मंत्री खुद इस विवाद को बातचीत से सुलझाने की बात कह रहे थे।
इस समय भारत और चीन दोनों के बीच मिलिट्री लेवल पर भी बातचीत चल रही है और डिप्लोमेटिक बातचीत भी चल रही है।
अभी 6 तारीख को जो बातचीत हुई है, बातचीत काफी पॉजिटिव रही है, काफी सकारात्मक रही है। भारत और चीन दोनों इस बात पर सहमत हुए हैं कि आगे भी सीमा विवाद को सुलझाने के लिए और इस समय का जो टसल है उसे सुलझाने के लिए यह बातचीत का सिलसिला हम लोगों का आगे चलेगा।
देश के रक्षा मंत्री और पीएम के बयान के बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी केंद्र सरकार पर हमलावर हो गए हैं। राहुल ने ट्वीट के जरिए मोदी सरकार से सवाल करते हुए पूछा कि प्रधानमंत्री ने भारतीय क्षेत्र को चीन के सामने आत्मसमर्पण कर दिया है। अगर जमीन चीन की थी तो हमारे जवान क्यों मारे गए? उन्हें किस जगह मारा गया? राहुल के ट्वीट के बाद बीजेपी का गुस्सा फूटा और राहुल गांधी पर आरोप लगा कि नेता ट्वीट कर सेना का मनोबल गिरा रहे हैं।
आज देश चीन के सरहदों पर, भारत चीन के बॉर्डर पर गलवान में जब लड़ाई लड़ रहा है तो हमारे नेता हर दिन ट्वीट करके फौज का मनोबल गिरा रहे हैं और अपनी बुद्धि का प्रदर्शन कर रहे हैं, अपने बुद्धि के बारे में प्रदर्शित कर रहे हैं। अनहार्म क्यों चले गए? अरे मालूम नहीं है तुमको कि क्या नियम होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय समझौते क्या होते हैं, और आर्म्ड हार्म नहीं गए थे। क्यों अपने बुद्धि का प्रदर्शन कर रहे हो? क्यों अपनी सीमित जानकारी का प्रदर्शन कर रहे हो? कोई जानकारी नहीं तुम्हें, और देश के फौजियों का मनोबल गिराने का काम तुमने पकड़ा है।
लेकिन भारत चीन विवाद को लेकर लगता है कि एक्स आर्मी मैन भी दो धड़ों में बंट गए हैं। कोई इस बात का शुक्र मना रहा है कि वो आर्मी से रिटायर हो गया है, तो कोई तंज कस रहा है कि चीनी सैनिकों ने सीमा पार नहीं की बल्कि 1962 से विवाद क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। वहीं एक्स आर्मी मैन ने पीएम के बयान को लिखा कि कोई भी मेरे या किसी सैनिक के मनोबल को कम नहीं कर सकता है, लेकिन मुझे लगा कि वह इसे और बढ़ा देगा, मैं गलत था। सीमा विवाद पर आरोप प्रत्यारोप का दौर तो गर्म है, लेकिन यहाँ सवाल ये भी है कि क्या वो खबरें झूठी थी जिसमें कहा जा रहा था कि चीन भारत वाले हिस्से में निर्माण कार्य कर रहा है, जिसके बाद विवाद पैदा हुआ और अब उल्टा चीन ही भारत पर आरोप लगा रहा है कि उसकी तरफ से घुसपैठ की गई थी।
After the serious incident happened in the west section of the China-India boundary, which is in the Galwan Valley, there have been demonstrations against China in India, and And people are boycotting Chinese products. Anti-dumping investigations into Chinese products and telecom operators in India have been asked to stop purchasing Chinese equipment.
लाजमी है कि क्या गलवान घाटी भारत का हिस्सा है, क्या ये पहला सवाल है। वहीं दूसरा सवाल ये है कि क्या इस वक्त गलवान घाटी पर हमारा कब्जा है। तो ये दो सवाल अहम हैं, क्या गलवान घाटी भारत का हिस्सा है और दूसरा सवाल ये कि क्या इस वक्त गलवान घाटी पर हमारा कब्जा है, क्योंकि इसी को लेकर अब विवाद हो रहा है। चीन बार बार ये कह रहा है कि गलवान हमारा था और शुरुआत से बार बार जो चीन के बयान आए उसमें साफ तौर से यही कहा गया कि गलवान हमारा है, गलवान घाटी हमारी है। इसी पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ तमाम मेहमान जुड़ चुके हैं। वासिंदा मिश्रा जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, एडिटर इन चीफ, बहुत स्वागत है सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। कर्नल तेज टीकू जी जुड़ चुके हैं, रक्षा विशेषज्ञ हैं, बहुत स्वागत है कर्नल तेज जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। कर्नल राजीव रंजन जी जुड़ चुके हैं, रक्षा विशेषज्ञ, बहुत स्वागत है राजीव जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। और जेके त्रिपाठी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पूर्व राजनयिक है, बहुत स्वागत है जेके त्रिपाठी जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। सबसे पहले कर्नल राजीव रंजन जी, अब ये सवाल उठ रहा है बार बार, चीन ने जो जितने भी बयान दिए लगातार 3-4 दिन से, उस पर वो यही कह रहा है कि गलवान घाटी पर हमारा कब्जा है, हमारी है गलवान घाटी। अगर ऐसा है तो फिर ये बातचीत किस लिए और फिर ये युद्ध किस लिए जो इस वक्त घटना जो घटी?
चीन का सवाल है, चीन हमेशा झूठ बोलता रहा है और 1962 में भी हिंदी चीनी भाई भाई करके उसने विश्वासघात किया था, हमारे पीठ पर चूड़ा घोपा था।
जी।
यहाँ भी वही हाल है। देखिए चीन के अगर वक्तव्य देखिए बार बार जो नहीं इंडिया हमारे इलाके में आ गया है, उसने इंट्रूजन किया, हमने नहीं किया है, तो ये सब एक झूठी प्रोपेगेंडा चीन की तरफ से है। जहां तक कि गलवान घाटी की बात है, वो भारत का है और भारत के कब्जे में है और रहेगा। इसी इलाके में जब चीन ने इंट्रूजन किया तब जाके इंडिया ने उसको प्रोटेस्ट किया, उसको डट के मुकाबला किया, झड़प हुई और कोर कमांडर लेवल की मीटिंग हुई, जिसमें कि ये फैसला किया गया जो वापस अपने जो ये फोर्सेज वापस अपनी जगह पर चीन विड्रॉ कर लेगा। और उसी को जब चेक करने के लिए हमारी बिहार के जो रेजिमेंट के पेट्रोलिंग पार्टी, उनके कमांडिंग ऑफिसर कर्नल संतोष बाबू के अंदर गया तो उन्होंने उस पर हमला कर दिया छुप के, धोखेबाजी से, धूर्तबाजी से, और काफी तादाद में थे, हमारी पेट्रोल पार्टी कम थी, उन्होंने वहां पर जो भी झड़प हुई, क्लैश हुआ, उसमें दोनों तरफ का नुकसान हुआ और कुछ लोगों की जो है शहादत हुई। तो इसलिए जहां तक है सवाल है तो वहां पर हर एक पोस्ट पे हमारे सैनिक उसको मैन नहीं करते हैं, लेकिन जाके पेट्रोलिंग करते हैं और वो हमारा वो एक तरह से कब्जा है, हमारा हक होता है जो यहाँ तक जो है ये हमारे इलाके में है। तो ये बात है। तो वहां पर कोई जो है चीन का कब्जा नहीं है, ना चीन का हक है। ये हमेशा गलवान घाटी इंडिया का ही रहा है, भारत का ही रहा है और रहेगा।
बिल्कुल कर्नल तेज जी, ये जो बात सामने आ रही है पीएम के बयान के बाद जो सवाल उठ रहे हैं उसमें जो ये भी कहा गया कि भारत के बीच मिलिट्री लेवल की बातचीत भी चल रही है, हर तरफ से बातचीत चल रही थी, तो ये नौबत यहाँ तक कैसे आ गई, क्यों विपक्ष इस पर सवाल उठा रहा है बार बार?
देखिए, सबसे पहले मैं जो आपने ओरिजिनल सवाल पूछा था, एक्चुअली में क्या है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर परमानेंटली ट्रुप्स तैनात नहीं होते हैं। जैसे मेरी आवाज आ रही है आपको क्या प्लीज?
जी जी जी।
अच्छा, तो वहां क्या होता है कि ऐसी जगहों पर जो है सिर्फ पेट्रोलिंग के जरिए आप लोग जाकर पेट्रोलिंग करके वापस आ जाते हैं।
आवाज नहीं आ रही वॉल्यूम भी।
हम्म
पिछले 45 सालों में गलवान घाटी के ऊपर चाइना ने कभी भी अपना कब्जा होने की बात नहीं करी। तो हालांकि line of actual control demarcated नहीं है, एग्रीमेंट भी नहीं है चाइना और इंडिया के पास, लेकिन यूजेज के तौर पर, कन्वेंशन के तौर पर जो जहां तक पेट्रोलिंग करता है वो उसकी मान्यता उसके ऊपर है।
हम्म
अब इस बार क्या हुआ, हर साल चाइना जो है इंट्रूड करता है, पेट्रोलिंग करता है, वापस चले जाता है। इस साल उन्होंने गलवान घाटी में आकर कुछ जगह PP 14, 17 वगैरह जो आपको हर दिन वो पेट्रोलिंग पॉइंट्स के बारे में बोला जाता है, उनमें जाकर खासकर पेट्रोलिंग पॉइंट 14 पर उन्होंने अपना एक बंकर एस्टेब्लिश किया था, तंबू एस्टेब्लिश किया था।
जी। हम्म
और वहां पर ही ये झड़प हुई, क्योंकि झड़प इसलिए हुई कि कर्नल साहब जो है CO 16 Bihar के, वो सिर्फ 2 जवान को लेकर गए थे ये चेक करने के लिए कि जो वहां पर उन्होंने एक पोस्ट एस्टेब्लिश किया उसको 15-16 जनवरी के शाम को, मतलब 15 की लास्ट लाइट को उन्होंने वहां से हटाया कि नहीं, जो कि एग्रीमेंट हुआ था 14 कोर कमांडर और चाइनीज आर्मी के बीच में।
जी जी।
जब वहां चले गए तो वहां उन्होंने देखा ऐसा नहीं हुआ था और फिर आपस में झड़प हो गई।
हम्म
पहली बात तो ये है। दूसरी पॉइंट में ये बताना चाहता हूं कि चाइना ने फॉरेन मिनिस्ट्री का आपने स्टेटमेंट अभी पढ़ रहे थे आप, उन्होंने बोला कि हिंदुस्तान के लोग वहां अंदर चले गए और फिर उन्होंने हमारे ऊपर हमला किया।
हम्म जी।
अगर ऐसा है तो चाइना को बताना चाहिए कि हमारे हमले में उनके कितने आदमी मर गए, क्योंकि वो तो कह रहे हैं हमने हमला किया।
हम्म
अगर हमने हमला किया और हमला तो फौज की लेवल पर हाथापाई भी हो तो कई लोग मर जाते हैं, तो वो बताना चाहिए।
हम्म
अगर हमारे लोग अंदर चले गए और उन्होंने उनके ऊपर हमला किया तो वो बताएं कम से कम कितने लोग वहां मारे गए।
हम्म
तो वो ऑब्वियसली कंट्राडिक्शन है वो जो बात कह रहे हैं दोनों के बीच में।
जी
अब आज की स्थिति यह है कि जिस इलाके में चाहे जो प्रधानमंत्री ने स्टेटमेंट दिया है कि वो हमारे किसी भी इलाके में बैठे नहीं है, कब्जा नहीं है, तो हमें गवर्नमेंट की बात के पर विश्वास करना चाहिए, क्योंकि वहां से इंफॉर्मेशन सिर्फ आपको गवर्नमेंट के सोर्सेज से ही मिल सकती है, क्योंकि वहां कोई जा नहीं सकता।
जी। हम्म
ये इतना ऑर्डिनरी इलाका नहीं है, वहां जाते जाते पता नहीं कितना टाइम लगेगा, आप पहुंच भी नहीं पाओगे।
जी। हाँ हाँ।
तो अगर प्रधानमंत्री बोलते हैं हमारा वो जो इलाका है उसमें चाइनीज नहीं है, तो आपको बिलीव करना पड़ेगा।
हम्म
और मैं फिर दोबारा से कहना चाहता हूँ, ये यूसेज और कन्वेंशन के तौर पर है, ये कोई डिमार्केटेड बाउंड्री तो है नहीं जिसका दोनों ने रिकॉग्निशन किया हुआ है।
जी।
तो ये मैं ये दो चार चीजें थी, मैंने सोचा कि मैं थोड़ा इसको क्लियर कर दूं।
जी जी के त्रिपाठी जी, यहाँ पर ये क्यों सवाल उठ रहा है कि इस चीज को, क्योंकि विपक्ष बार बार ये क्यों कह रहा है कि आपको बताना चाहिए था क्या स्थिति है फिलहाल, उसको क्यों नहीं क्लियर कर रहे हैं? और कल जो बैठक हुई उसमें ममता बनर्जी ने भी ये कहा कि पारदर्शिता होनी बहुत जरूरी है। ऐसे में क्या लग रहा है कि विपक्ष को साथ लेकर नहीं चल पा रही है सरकार, जिसकी वजह से ये नौबत आ रही है और इस तरीके से एकजुटता जो होनी चाहिए वो दिखाई नहीं दे रही है?
आप मुझसे कर रही हैं सवाल?
जी जी।
हाँ, देखिए दीपाली, ऐसा है कि पहले मैं पारदर्शिता की बात पर ही आऊँगा। हमारे रक्षा विशेषज्ञ भी सहमत होंगे और कूटनीतिक दृष्टि से भी कई चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका पूरे नट एंड बोल्ट्स बताए नहीं जाते सरकार द्वारा जनता को।
हम्म
एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जैसे कि कर्नल टिक्कू ने कहा कि डिमार्केशन नहीं हुई है 1962 से।
हम्म
1962 में भी जहाँ तक मुझे याद है कि जुलाई के महीने में, जुलाई 1962 में शुरुआत गलवान घाटी से ही हुई थी झड़पों की।
हम्म
एक चीज़ और मैं इसमें बताना चाहता हूँ कि देखिए, जो ये विपक्ष कह रहा है कि अगर ये हमारी है, अगर वो नहीं घुसे तो कैसे, ऐसा है कि जैसे कि हमारे सेना विशेषज्ञों ने बताया, एक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल होती है, वहाँ पर हम अपने टेंट गाड़ के नहीं रखते, वहाँ पेट्रोलिंग नहीं करते, वहाँ पेट्रोलिंग करते मतलब जाके आ जाते हैं, तैनाती नहीं होती।
हम्म जी
इसके लिए बीच में दोनों और कुछ जगह छोड़ के नो मैंस के समय भी आप देखिए, एक देश से दूसरे देश की सीमा में जाएंगे तो नो मैंस लैंड होता है।
हम्म
नो मैंस लैंड मतलब वो किसी का लैंड नहीं होता, वो एक तरह से न्यूट्रल टेरिटरी होती है। तो अगर नो मैंस लैंड में जा करके बॉर्डर तक, बॉर्डर ऑफ एक्चुअल कंट्रोल तक हमारे सेनाओं ने, हमारे सैनिकों ने और कर्नल संतोष बाबू ने जाकर ये देखने की कोशिश की कि उन्होंने अपने बंकर हटाए हैं कि नहीं हटाए हैं, तो इसमें उनकी गलती नहीं है और न ही ये हम कह सकते हैं कि चाइनीज ने हमारे ऊपर हमला किया, क्योंकि वो टेरिटरी एक्चुअली ना हमारी होती है न उनकी होती है।
हम्म जी
लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों ओर कुछ दूर छोड़ी जाती है, जैसा कि मैंने कहा। अब रही बात ये कि चीन का ये कहना कि गलवान हमारा है, गलवान घाटी का नाम एक चरवाहे गलवान के ऊपर रखा गया था।
हम्म
उसके पोते ने भी कल परसों टीवी चैनल्स पे आके कहा है कि नहीं नहीं, ये पूरी तरह भारत का हिस्सा है। बहरहाल गलवान गडरिये ने, गलवान चरवाहे ने फिर क्या किया कि उसने इंग्लिश पढ़ी और इंग्लिश पढ़ के वो ब्रिटिश टूरिस्ट को वहाँ ले जाने लगा और वो टूरिस्ट गाइड बन गया। उसने किताब भी लिखी अंग्रेजी में। अब देखिए, अगर ये चीज़ चीन की होती, अगर ये चीज़ चीन की होती तो फिर गलवान ब्रिटिश टूरिस्ट को कैसे ले जा सकता था?
जी।
ब्रिटिश टूरिस्ट को अगर वो ले जा रहा है तो इसका मतलब वो ब्रिटिश टेरिटरी की कोई चीज़, गलवान घाटी की उसने खोज भी की थी, ब्रिटिश टेरिटरी की कोई जगह वो दिखा रहा है। तो ये कहना चीन का कि गलवान घाटी हमारी है उसका, तो ये तो साफ साफ झूठ है। चीन तो तिब्बत को भी हमारा कहता है, चीन तो अरुणाचल को भी हमारा कहता है, चीन उत्तराखंड के एक हिस्से को कहता है, चीन जम्मू कश्मीर के आधे हिस्से को कहता है, चीन हिमाचल प्रदेश के हिस्से को कहता है।
जी। जी।
तो चीन के कहने के से ये ना मान लें हम कि हाँ भाई चीन जो कह रहा है वही सत्य है, वही ध्रुव सत्य है। इसके ठीक विपरीत चीन जो कह रहा है वो हमेशा झूठ होता है या ज़्यादातर झूठ तो होता है, ये साबित हो गया। तो मेरे ख्याल से ये विपक्ष का कहना और विपक्ष की मांग की बड़ी पारदर्शिता होनी चाहिए और ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, और ये बताएं सरकार।
बिल्कुल, इस पर विपक्ष ने क्या कुछ कहा एक बार सुनवा देते हैं, बने रहिए सर हमारे साथ। यहाँ पर कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने चीन के गलवान घाटी का अपना दावा करने के बयान को लेकर प्रधानमंत्री मोदी से सवाल किया है। उन्होंने कहा कि कल तक हम गलवान वैली को भारत का अभिन्न अंग मानते थे, मोदी को आज ही देश को बताना चाहिए कि चीन के दावे की सच्चाई क्या है।
As far as traded goods are concerned, India must continue to be part of the global supply chain. Now, if you boycott Chinese goods, what part of China's trade with India is China's world trade? It's a fraction. It's a very small fraction. So boycotting Chinese goods, I don't think will hurt Chinese economy. It may or may not hurt the Indian consumer. I'm not in a position to say. But if we can make the same goods of the same quality and the same price and with the same efficiency, we should make it. I don't think we should bring issues like boycott when we are discussing very grave matter like the defense of India.
तो विपक्ष लगातार यही सवाल उठा रहा है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है इससे पहले जब यहाँ पर मनमोहन सरकार थी उस दौरान भी जब चीन ने अतिक्रमण करने की कोशिश की थी, तब यही जो आज मौजूदा सरकार है वो उस सरकार से सवाल उठाती थी कि आप बताइए कि क्या स्थिति है, चीन कैसे अतिक्रमण कर रहा है। और आज ठीक वैसा ही उल्टा होता नजर आ रहा है, जहां पर विपक्ष भी सवाल उठा रहा है। वासिन जी का रुख करते हैं। वासिन जी, यहाँ पर यह भी देखा गया शुरुआत से दौर पर यह भी एक सवाल उठ रहे हैं कि चीन तो लगातार ये बात डे वन से कह रहा है कि गलवान घाटी हमारी है, उसके लगातार जो बयान आए 15, 16, 17, 18 जून को, लेकिन सरकार बार बार ये कह रही है, सरकार की तरफ से, विदेश मंत्रालय की तरफ से बयान आता रहा कि हम बातचीत करके मसले को सुलझाएंगे। देश भारत एक संप्रभुता का देश है और उसे हम ऐसे एक भी बार गलवान को लेकर ऐसा कोई खास बयान सरकार की तरफ से नहीं आया है।
देखिए दीपाली, इस पूरे विवाद के दो पक्ष हैं। पहला पक्ष तो ये है जिसको लेके कि देश की सारी विपक्षी पार्टियां सवाल पूछ रही हैं मौजूदा सरकार से कि हमला हुआ कि नहीं, और अगर चाइनीज एग्रेशन था या चाइनीज इंट्रूजन था तो वो भारत के क्षेत्र में हुआ या चाइना के अधिकृत जो क्षेत्र है उसके अंदर हुआ। एक तो इस पर सरकार की तरफ से जो सफाई दी जा रही है वो बहुत उसको लेके बहुत एम्बिग्विटी है, बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है। दूसरी जो बात विपक्ष की तरफ से बार बार पूछी जा रही है कि सरकार के जो तीन अंग हैं, विदेश मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय और प्रधानमंत्री कार्यालय, तीनों की तरफ से जो बयान आ रहे हैं वो उसमें कॉन्ट्राडिक्शंस हैं। प्रधानमंत्री ने कल ऑल पार्टी मीटिंग में जिस तरह की बात कही और पीएमओ के वेबसाइट पर जो बातें लिखी गई हैं उसी में कॉन्ट्राडिक्शंस हैं। फिर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के जो पिछले दिनों ट्वीट आए हैं, बयान आए हैं, और उसके बाद जो प्रधानमंत्री का कल क्लेम था उसमें कॉन्ट्राडिक्शंस हैं। उसी तरह से विदेश मंत्री जयशंकर ने एक तरफ तो माना है कि चीन के साथ बातचीत चल रही है और गलवान घाटी में एक विवाद पैदा हो गया है और एलएसी को चीन की सेना ने क्रॉस किया है जिसका विरोध किया गया है भारतीय सेना की तरफ से, और वहाँ झगड़ा हुआ है। तो ये जो तरह तरह के कॉन्ट्राडिक्शंस देखने को मिल रहे हैं सरकारी बयानों में, उसके चलते विपक्ष को मौका मिल रहा है और देश की जनता को भी एक तरह से एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि वो सरकार से बार बार सवाल पूछे और सरकार से स्थिति साफ करने के लिए कहे कि पहली बात तो ये कि हमला हुआ कि नहीं हुआ, और हाँ हमला हुआ तो किसके क्षेत्र में हुआ, भारत के हिस्से वाले क्षेत्र में हुआ या चीन के हिस्से वाले क्षेत्र में हुआ। और दूसरा, प्रधानमंत्री के कार्यालय और प्रधानमंत्री के वक्तव्य और रक्षा मंत्री के वक्तव्य में मतभेद माने कॉन्ट्राडिक्शंस क्या है। और अब एक नया आज जिस तरह से चीन ने फिर अपना फॉर्मेशन दिखाया है कि गलवान घाटी उसकी है, तो इस पर भारत सरकार का क्या दृष्टिकोण है।
जी
तो ये कारण है जिसके वजह से विपक्ष बार बार सरकार से सवाल पूछ रहा है और सरकार सवालों का जवाब देने के बजाय विपक्ष पर यह आरोप लगा रही है कि संकट की घड़ी में विपक्ष सेना का मोराल डाउन कर रहा है।
जी
सेना तो बीच में आती ही नहीं है।
बिल्कुल। यहाँ पर रुख करते हैं एक बार राजीव रंजन जी का। राजीव रंजन जी, जो चीन की तरफ से ये कहा जा रहा है, ग्लोबल टाइम्स में कहा गया था कि यहाँ पर भारतीय जवानों ने रजामंदी को तोड़ दिया है। बातचीत अच्छी खासी चल रही थी लेकिन रजामंदी थी वो तोड़ी है। तो ऐसे में क्यों यहाँ से जवाब क्यों नहीं दिया जा रहा है, क्यों साफ तौर से क्लियर नहीं किया जा रहा है, जिसकी वजह से ये सवाल उठ रहे हैं?
राजीव रंजन जी, मेरी आवाज आ रही है?
आ रही है तो देखिए, जहां तक आपको मैं ले चलता हूं, 1956 में जो आपस में लाइन ऑफ कंट्रोल जो डिसाइड हुई थी वो गलवान घाटी के काफी पूर्व से थी, ईस्ट से थी, गलवान घाटी के काफी दूरी से थी।
जी।
1960 में चीन ने फिर दावा करना शुरू कर दिया, जो गलवान घाटी तक, मतलब गलवान घाटी नहीं, उसको छोड़ के वहां तक अपना दावा करने लगा। और अपनी ये चीन जो विस्तारवादी नीति के अंदर जो है ये अपने को हमेशा जो है अंदर की तरफ अपना दावा करता रहा अभी तक, और उसी विस्तारवाद नीति के अंदर ये अभी गलवान घाटी को अपना बताने के लगा हुआ है, जबकि ये आज तक इंडिया के अंदर रहा है और इंडियन पेट्रोलिंग करके वहां पर डोमिनेट करते रहे हैं। वहां पर हाँ पूरे साल हो सकता है वहां पर वो मैन ना कर रहे हों।
जी।
तो ये अभी जहां तक प्रधानमंत्री जी का जो वक्तव्य है, इस हालत में जहां कुछ राष्ट्रीय सुरक्षा की बात होती है, हर चीज डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता है, लेकिन इतना मैं दावे के साथ कहता हूं जो गलवान घाटी अभी भी इंडिया के पास है और रहेगा, तथा अगर उसमें कुछ इंट्रूजन भी हो गया है तो हमें विश्वास है प्रेजेंट सरकार पे जो उसको वो खाली करा के ही छोड़ेगी, और अपनी सेना पर विश्वास है जो सेना डट के वहां पर वह वापस अपने इलाके को लेगी।
जी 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 बिल्कुल, आगे भी चर्चा करेंगे। सभी मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, इस चर्चा को आगे जारी रखेंगे। एक छोटा सा ब्रेक, फौरन लौटते हैं। तो भारत और चीन के बीच चल रहे तनाव को लेकर नेपाल ने बयान जारी किया है। नेपाल ने गलवान घाटी में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हुई झड़प को लेकर कहा है कि हम मामले को शांति से सुलझ जाने की उम्मीद करते हैं। नेपाल के विदेश मंत्रालय की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि नेपाल हमेशा ही यहाँ पर विश्व में शांति के पक्ष में रहा है और हाल ही में गलवान घाटी में जो हुआ उसको लेकर भी हमें विश्वास है कि हमारे मित्र पड़ोसी भारत और चीन अच्छे पड़ोसी की भावना के साथ द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और विश्व शांति और स्थिरता को ध्यान में रखते हुए शांतिपूर्ण तरीके से अपने सभी आपसी मतभेदों को सुलझा लेंगे। आपको ये बताएं कि हाल ही के दिनों में भारत और नेपाल के बीच भी रिश्तों में कड़वाहट पैदा हो गई है, जिसकी वजह नेपाल की ओर से भारत के कुछ हिस्सों को पर अपना दावा जताना है। इसके अलावा भारतीय जमीन को अपने देश में दिखाने वाले नक्शे को भी नेपाल की संसद के दोनों सदनों में पास कर दिया गया, जिस पर भारत ने अपनी नाखुशी भी जताई है। इसके साथ ही लद्दाख में एलएसी पर भारत और चीन के बीच तनाव ने नई ऊंचाइयों पर पहुंचने के बाद देश में बायकॉट चाइनीज की गूंज जोर पकड़ती जा रही है। यही नहीं, चीन के प्रोडक्ट तोड़े जा रहे हैं। लेकिन यहाँ एक बड़ा सवाल यह है कि चीन को देश से कैसे निकालेंगे, जबकि भारत में चीनी सामान तो बेशुमार तो है ही, साथ ही चीन ने भारत की जमीन पर भी कब्जा जमा रखा है।
इन दिनों चीन के साथ सीमा पर कैसा तनाव चल रहा है वो किसी से छुपा नहीं है। हालात लगातार बिगड़ रहे हैं, लेकिन मोदी सरकार भारत चीन के रिश्तों को सुधारने की जद्दोजहद में लगी है।
विचार रखेंगे।
गलवान घाटी में चीन और भारत के बीच जमीन को लेकर हुए संघर्ष में जवान शहीद हुए थे, जिसके बाद एक बार फिर जमीन का मुद्दा गरमाने लगा। गो न्यूज के रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने करीब भारत के 60 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र पर कब्जा कर लिया है। किस रणनीति के तहत ये काम किया है और क्यों, ये किसी को नहीं पता। मुल्क इस वक्त बहुत ही संगीन दौर से गुजर रहा है। कोविड फैला हुआ है जो पीछे हटने का नाम नहीं ले रहा, और दूसरी तरफ सीमा पर भारत के 20 जवान शहीद हो गए। इन सब के बीच चीन ने सिर्फ लद्दाख में लैंड ग्रैब नहीं किया है, बल्कि चीन लगातार पिछले दिनों से हिंदुस्तान में जमीन पर कब्जा जमाता आ रहा है। ताजे हालात की बात करें तो इसी साल 11 मार्च को लोकसभा में दिए जवाब में विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने बताया था कि चीन अरुणाचल प्रदेश के 90,000 स्क्वायर किलोमीटर के हिस्से पर अपनी दावेदारी करता है, जबकि लद्दाख का करीब 38,000 स्क्वायर किलोमीटर का हिस्सा चीन के कब्जे में है। माना जाए तो अभी जितने भारतीय हिस्से पर चीन का कब्जा है, उतना एरिया स्विट्जरलैंड का भी नहीं है। कुल मिलाकर चीन ने भारत के 43,180 स्क्वायर किलोमीटर पर कब्जा जमा रखा है, जबकि स्विट्जरलैंड का एरिया 41,285 स्क्वायर किलोमीटर है। सिर्फ देश या जमीन ही नहीं, चीन समंदर पर भी अपना हक जताता है।
World Bank, the South China Sea holds proof.
1949 में कम्युनिस्ट सरकार बनने के बाद से ही चीन दूसरे देशों और इलाकों पर कब्जा जमाता रहता है। चीन की सीमाएं 14 देशों से लगती हैं, लेकिन एक रिपोर्ट बताती है कि चीन 23 देशों के इलाकों को अपना हिस्सा बताता है। इतना ही नहीं, चीन दक्षिणी चीन सागर पर भी अपना हक जताता है। इंडोनेशिया और वियतनाम के बीच पड़ने वाला ये सागर 35 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। ये सागर इंडोनेशिया, चीन, फिलीपींस, वियतनाम, मलेशिया, ताइवान और ब्रुनेई से घिरा है, लेकिन सागर पर इंडोनेशिया को छोड़कर बाकी सभी 6 देश अपना दावा करते हैं।
कुछ सालों पहले तक इस सागर को लेकर कोई तनातनी नहीं होती थी, लेकिन करीब 5 साल पहले चीन के समंदर में खुदाई करने वाले जहाज ईंट और रेत लेकर दक्षिणी चीन सागर पहुंचे। पहले यहाँ एक छोटी समुद्री पट्टी पर बंदरगाह बनाया गया, फिर हवाई जहाजों के उतरने के लिए हवाई पट्टी और फिर देखते ही देखते चीन ने यहाँ आर्टिफिशियल द्वीप ही तैयार कर सैन्य अड्डा बना दिया। चीन के कब्जे की बात करें तो उसका जमीन और समुंदर के साथ साथ हमारी अर्थव्यवस्था पर भी कब्जा है और इसको खत्म करने के लिए सिर्फ नारे लगाना और चीन के बने हुए टेलीविजन और मोबाइल तोड़ने से कुछ नहीं होने वाला, जब तक सरकार खुद कोई कदम न उठाए, क्योंकि भारत चीन से काफी अरसे से व्यापार करता आ रहा है। कैसे, ये आपको बताते हैं। बीते 6 साल के दौरान भारत चीन के प्रोडक्ट खूब खरीदता है। साल 2019 से 20 में भारत ने चीन से 5 करोड़ 49 लाख का आयात किया, लेकिन निर्यात सिर्फ 1 करोड़ 9 लाख रुपए का ही हुआ, जिससे भारत का कुल कारोबार में ट्रेड डेफिसिट यानी व्यापार घाटा करीब 3 करोड़ 30 लाख रुपए का हुआ है। न सिर्फ साल 2019 से 20 में बल्कि हर साल भारत चीन से निर्यात का 4 गुना ज्यादा आयात करता है। यही नहीं, भारत चीन से सिर्फ व्यापार नहीं बल्कि हमारे देश में स्टार्टअप बिजनेस में चीन का निवेश है। ये निवेश 3.9 बिलियन डॉलर का है। वहीं चीन का दावा है कि दिसंबर 2019 तक उसने भारत में 8 बिलियन डॉलर का निवेश किया। अगर चीन के अलग अलग स्रोतों से भारत में कुल निवेश जोड़े तो ये करीब 26 बिलियन डॉलर का है, जो कि कई भारतीय स्टार्टअप में पैसा लगाता है, जिसमें Paytm, Ola, OYO Rooms, Snapdeal, BYJUS जैसी कंपनियां शामिल हैं। LAC पर भारत चीन के सैनिकों के बीच हिंसक झड़प के बाद अब चीन की हरकतों ने लोगों का गुस्सा और भड़का दिया है। पहले से ही चीनी सामान के बहिष्कार की मांग उठ रही थी और अब सीमा पर जो हुआ है उसके बाद हो सकता है भारत सरकार भी चीन के खिलाफ कोई सख्त कदम उठा ले। ऐसे में भारत से चीनी कंपनियों को बाहर का रास्ता भी दिखाया जा सकता है। जुबैर खान के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जनतंत्र टीवी।
वहीं अब चीन के प्रोडक्ट का पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में विरोध हो रहा है। रीजनल तिब्बतन यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की अगुवाई में हुए इस प्रदर्शन में चीनी सामानों ने बहिष्कार यहां पर किया गया है, चीनी सामानों का बहिष्कार, और इस दौरान प्रदर्शन में शामिल लोगों ने चीन का झंडा भी जलाया।
और चलिए जेके त्रिपाठी जी का मैं रुख करती हूँ। जेके त्रिपाठी जी, जो हमने जो ये रिपोर्ट देखी, इसे लगता है कि क्या इतना आसान है? अभी तो हम बहिष्कार तो कर रहे हैं, लेकिन चीनी सामानों से या फिर चीन के साथ जो व्यापारिक संबंध रहे हैं उससे हटना क्या भारत के लिए इतना आसान है?
देखिए, ये बहुत आसान तो नहीं है, लेकिन सबसे पहले मैं वो बात करूंगा जो पी चिदम्बरम साहब ने कही है। उन्होंने कहा कि भारत के साथ चीन का व्यापार बहुत ही नगण्य है और इसके वजह से चीन पे बहुत कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं मानता हूँ भारत के साथ चीन का व्यापार चीन के समस्त वैश्विक व्यापार का 3.2% ही है। लेकिन आप अगर इसके साथ ये देखें कि यूएसए के साथ चीन की तनातनी, यूएसए के साथ व्यापार जो है 19.2% का है, जापान के साथ सम्मिलित व्यापार जो है वो 32.5% होता है, मतलब एक तिहाई। ऐसी हालत में जब कोरोना से चीन के प्रोडक्शन पे भी इतना असर पड़ा है, चीन का एक तिहाई अगर प्रोडक्शन, एक तिहाई मार्केट खत्म हो जाएगा तो ये बहुत बड़ी बात है। भारत ही नहीं, सब मिल करके अगर ये चारों, और ये चारों इस बारे में सोच रहे हैं।
जी
जापान ने वहाँ से अपनी कंपनीज को हटाने के लिए $3 बिलियन की पेशकश की है। अमेरिका ने 500 कंपनी अमेरिका की हट रही है, एप्पल ने 25% वहाँ हटा के इंडिया में निवेश करने की कोशिश की है। हाँ, एक चीज़ मैं कहता हूँ, ये बात सही है कि अभी हम जोश में आके नारे लगा रहे हैं, अभी हम बहिष्कार कर रहे हैं, झंडे जला रहे हैं, सामान जला रहे हैं, लेकिन कब तक, क्या हम इसको सस्टेन कर पाएंगे?
जी
दो चीज़ों की इसमें सख्त ज़रूरत है। एक तो चीज़ ये है कि हमें ये प्रयास करना चाहिए कि हम चीन के बराबर कंपेरेटिव दाम पर या लगभग उस दाम पर हम उसी क्वालिटी की चीज़ें बनाएं, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि हमारे नागरिक भी इस तरह से सन्निध हों कि चाहे 2 साल लगे, चाहे चीन 4 साल लगे, चीन के सामान का बहिष्कार करेंगे। अगर ये दोनों होता है, और ये दोनों नागरिकों के ही हिस्से की बात है। और जहाँ तक सरकार का सवाल है, सरकार का की जिम्मेदारी ये हो जाती है कि आगे आने वाले लघु उद्यमी अगर आए तो उनको वो कई छूट दे करके उनको भारत में उसी गुणवत्ता का सामान उसी दाम पे बनाने के लिए प्रोत्साहित करे, जैसे टैक्स हेवन दे करके, जैसे लेबर लॉज में कम से कम कुछ कंसेशन दे करके, तभी ये होगा।
जी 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 जी
ये सिर्फ सरकार के कहने से या सिर्फ जनता के द्वारा नारे लगाने और सामान जलाने से नहीं होगा।
जी जी
ये लॉन्ग टर्म बहुत दूरगामी नीति होगी और इसके परिणाम के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा, चाहे कितनी बाधाएं आए तब भी।
बिल्कुल, दूरगामी, हाँ जी बिल्कुल बाधाएं। और सर वासन जी, एक बात ये भी सामने आ रही है, क्योंकि ये इतना आसान नहीं है, इसीलिए ये बात मैं पूछ रही हूँ कि रूस की तरफ से ये बात आ रही है, द हिंदू की रिपोर्ट है, वो ये कह रही है कि रूस यहाँ पर अभी मामले को सुलझाने में लगा है। नेपाल का भी हमने मामला देखा है कि यहाँ से शांतिपूर्वक हल निकल आए, इस बात का बयान दिया जा रहा है। तो ऐसे में लगता है कि जब बाकी देशों से भी यहाँ पर इस तरह के दबाव आएगा तो भारत का जो स्टैंड है वो पीछे हट सकता है।
नहीं, मुझे लगता है कि भारत की तरफ से तो कोई अड़ियल रुख है ही नहीं। भारत की तरफ से तो अभी भी कोशिश हो रही है कि इस पूरे विवाद को बातचीत के जरिए निपटा दिया जाए। जो भी पोस्चरिंग देखने को मिल रही है वो तो चीन की तरफ से देखने को मिल रही है। इंट्रूजन चीन की तरफ से हुआ, भारतीय सैनिकों पर हमला चीन की तरफ से हुआ, LAC line को क्रॉस चीन के सैनिक ने किए, भारतीय सेना के लोग जब वहां जाकर रोकने की कोशिश की तो उनके साथ हाथापाई हुई जिसमें भारतीय सैनिक शहीद हो गए। अब बार बार चीन के विदेश मंत्रालय की तरफ से दावा किया जा रहा है कि गलवान घाटी चीन का है। तो जो एग्रेशन है, जो एग्रेसिव पोस्चरिंग है, वो तो चीन की तरफ से है। भारत की तरफ से तो लगातार डिफेंसिव रुख अख्तियार किया गया है। भारत के तमाम बयानों में सीधे चीन का नाम भी नहीं लिया जा रहा है अभी तक।
जी।
इतना परहेज और इतनी सावधानी भारत की तरफ से बरती जा रही है।
हम्म
विपक्ष की तरफ से बार बार पूछने के बाद भी सरकार की तरफ से सीधे तौर पर चीन को जिम्मेदार नहीं ठहराया जा रहा है।
हम्म हम्म
बस गोलमोल में जवाब दिया जा रहा है, चीन का नाम भी नहीं लिया जा रहा है।
जी।
तो मुझे तो लगता है कि भारत की सरकार और भारत चाहते हैं कि चीन से तकरार न बढ़े और शांति बनी रहे और पड़ोसी मुल्कों के साथ भी शांति बनी रहे।
हम्म जी।
ये तो चीन को तय करना है कि वो इस शांति बहाली में कितनी संजीदगी से हिस्सा लेना चाहता है या इस मामले को और बिगाड़ना चाह रहा है।
जी।
लेकिन अभी तक जो बयानबाजी चीन की तरफ से देखने को मिल रही है उससे तो यही लग रहा है कि चीन कोई इस बात का परवाह नहीं है कि चीनी गुड्स का भारत में बहिष्कार हो जाएगा या चीन का जो एक्सपोर्ट है भारत में वो कम हो जाएगा, या भारत सरकार अपने सरकारी विभागों में जो चीनी सामानों का उपयोग करती हैं उस पर पाबंदी लगा देंगी।
हम्म हम्म
उनकी तरफ से बयानों से तो इस बात का कहीं कोई कमजोरी नहीं दिखाई दे रही है।
हम्म
अगर थोड़ा भी चीन की तरफ से कंसिडरेशन होता तो चीन का विदेश मंत्रालय आज भी क्यों कहता है कि गलवान घाटी चीन की है, जबकि जैसा कि त्रिपाठी जी ने बोला कि 1962 के युद्ध की शुरुआत भी चीन गलवान घाटी से ही हुई थी।
लेकिन उसके बाद भारत ने 3 बार चीन को शिकस्त दिया है, 2 बार इंदिरा गांधी के टाइम में और एक बार राजीव गांधी के टाइम में।
जी।
तो चीन 1962 में जरूर धोखे से भारत को शिकस्त देने में कामयाब रहा, लेकिन उसके बाद जब जब चीन की तरफ से कोशिश हुई या दुस्साहस दिखाया गया, भारत की तरफ से माकूल जवाब मिला है चीन को। तो अब इस बार भारत की तरफ से इतनी नरमी और इतना संजीदगी क्यों दिखाई जा रही है, ये तो भारत की सरकार ही बता पाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल राजीव जी, ये भी बात इसीलिए और सामने आ जाती है क्योंकि ये भी कहा जा रहा है, टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है, उसमें ये कहा गया कि भारत के जो सैनिक थे वो चीन ने उन्हें 3 दिन तक रखा, जिनको अगवा किया था, और बातचीत का दौर, क्या बातचीत चली फिर छोड़ा गया, इस बात को भी क्लेरिफाई नहीं किया गया। जब छोड़ दिया गया वहां से तब ये बात सामने आई कि हमारे सैनिक वहां बंधक भी बनाए गए हैं।
देखिए, जहां तक भारत की बात है, भारत पूरी तरह से संयम बरत रहा है और आज तक कभी भी एग्रेसिव मोड में या ऑफेंसिव मोड में नहीं गया है। ये सारी हरकतें हैं चीन की है, जो कि एक विस्तारवादी नीति के अंदर अपना इलाका धीरे धीरे बढ़ाने की कोशिश में रहता है। मैं उस इलाके में एडम कमांडेंट की ड्यूटी कर चुका हूं, जहां की चुसूल, कुपूप, पेनोंगसु लेक और ये डीबीओ का इलाका था, पूरा हमारे अंदर आता था। आप ये समझ सकते हैं जो पिछले कुछ सालों में, पिछले साल ही इंडिया ने 250 किलोमीटर लंबी लेह से दरबुक होते हुए, सेवक होते हुए और डीबीओ तक की पक्की स्ट्रेटेजिक रोड बनाई है। इससे चीन बौखला गया। आज तक क्या होता था, इंडिया जब भी रोड बनाता था, चीनी आके उसको रोक देते थे और हम एक डिफेंसिव मोड में रुक जाते थे। ये पहली बार है जो इस सरकार के अंदर जो चीन का जो भी एक होती है बदमाशी करते हैं, वो इंट्रूजन की कोशिश करते हैं, घुसपैठ की कोशिश करते हैं, हम उसका डट के मुकाबला करते रहे। आपने डोकलाम में भी देखा है किस तरह जो है वो कोशिश कर रहे थे, लेकिन हम डटे रहे और फाइनली उनको पीछे हटना पड़ा। उन्हें एक तरह से कहिए हार खानी पड़ी, मुंह की खानी पड़ी।
तो इस बार लगता है राजीव जी इस बार हटेंगे, इस बार क्या ये जो दावा तो बहुत कर रहे हैं गलवान घाटी का, लेकिन क्या इस मसले पर कोई हल निकलेगा?
उसी तरह इस देखिए, गलवान घाटी हमारा रहा है और अभी भी हम ये नहीं कह सकते हैं चीन वहां पर कोई आके कब्जा कर लिया। हाँ, कोशिश किया है, जिसे हमने डट के मुकाबला किया है और काफी उनका नुकसान हुआ है। पहली बार अगर आप देखिए तो ये पिछले कुछ सालों में जो चीन को एक बहुत कड़ा मुकाबला मिल रहा है, जिससे कि वो बौखलाया हुआ है। हमने रोड बनाया, हमने वहां पे अपनी जो एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं, जहां पर कि हमारी फाइटर प्लेन्स लैंड कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट प्लेन लैंड कर सकते हैं, उसको हमने एक्टिवेट किया है, चालू किया है, जिससे कि चीन को ये हजम नहीं हो रहा है, वो डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है और वो कोशिश कर रहा है किस तरह हमारे ऊपर हावी हो, इन चीजों को रोके, क्योंकि आज तक उनको ये आदत पड़ी हुई है, जब भी वो रोकता था हम रुक जाते थे, लेकिन पिछले कुछ सालों से ये नहीं हो पा रहा है। और आपको गलवान घाटी की एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस भी समझनी पड़ेगी कि वो कितनी इंपॉर्टेंट इलाका है।
जी
गलवान घाटी अक्साई चीन के साथ लगता है, जहां से कि उनकी फिर मेन कनेक्टिंग हाईवे निकलती है। और साथ में अगर हम गलवान घाटी पर पूरा हमारा है ही, हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, जिस तरह हमने पीओके के ऊपर अपना पूरा कंप्लीट दिखाया है, अपना जो हमारा वो दावा है और हम उसको लेके रहेंगे, तो चीन को लगता है आज न कल जो है इंडिया जो है अक्साई चीन को जिन्होंने वो कब्जा कर रखा है 62 के वार में, वो भी इंडिया उसको वापस मांगने की दावा करेगी। और साथ में अगर वो इलाका हम कब्जा कर लेते हैं फिर से, तो काराकोरम जो हाईवे है वहां पर हम वो डोमिनेट करेंगे, जिससे कि पूरी इसकी सीपीसी कॉरिडोर है वो खतरे में आ सकती है। ये चीन को डर है, इसलिए चीन हमारे एएलजी ग्राउंड को डीबीओ में और जो ये रोड बनी है नई, उसको वो डोमिनेट करने के लिए जो है वो वहां की हाइट्स को कब्जा करने के लिए पूरा व्याकुल है और हमारे को एक तरह से वो धौंस जमा रहा है।
जी वासिम जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे?
नहीं, मैं इसी बात को फिर कहना चाह रहा हूँ कि इसमें दो पक्ष है। एक पक्ष तो मिलिट्री से जुड़ा हुआ है, मिलिट्री ऑपरेशन से जुड़ा हुआ है, मिलिट्री स्ट्रेटजी से जुड़ा है, और दूसरा पक्ष ट्रेड और कॉमर्स से जुड़ा है। तो सरकार को दोनों मोर्चों पर काम करना पड़ेगा। एक तरफ जहां अपनी टेरिटोरियल बाउंड्रीज को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा और उन बाउंड्रीज को पर सुरक्षा और स्ट्रेंथन करनी पड़ेगी, वहीं दूसरी तरफ ट्रेड जो कि चीन के साथ चल रहा है, और अगर हम चीन के साथ उस इम्पोर्ट को बंद करेंगे तो उसका वैकल्पिक इंतजाम करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम चीन से माल न लें और उस माल की डिमांड जो भारत में है तो अपने नागरिकों को कह दें कि नहीं वो खाली बैठे रहें और घर में अपना बल्ब ना लगाएं, घर में अपना गीजर ना लगाएं, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो हमको वैकल्पिक व्यवस्था करनी पड़ेगी। अगर हम चीन के साथ ट्रेड और कॉमर्स का संबंध खत्म करने के बारे में सोच रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास अल्टरनेटिव तैयारी है क्या? क्या हमारे पास ऐसा कोई मुल्क है उन सामानों की पूर्ति कर सकें अपने डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए? और तीसरा, जिस रेट से और जिस सुगमता के साथ चीन अपने प्रोडक्ट्स को भारत में उपलब्ध कराता रहा है, क्या उन्हीं दरों पर या उससे सस्ते दरों पर हमारे इंडियन मैन्युफैक्चरर उन वस्तुओं को उपलब्ध करा पाएंगे इंडियन मार्केट को, इंडियन कंज्यूमर्स को? ये सबसे बड़ा सवाल है। ये सिर्फ कह देने से नहीं होगा कि हम चीन के प्रोडक्ट का बहिष्कार कर देंगे और हम चीन को सबक सिखा देंगे, ये खाली कहने से नहीं होगा। हमको अपने इंडियन मार्केट को ध्यान में रखना होगा, अपने इंडियन कंज्यूमर्स की डिमांड को ध्यान में रखना होगा और उसके लिए अल्टरनेटिव इंतजाम करना होगा। और जब इंतजाम हो जाएगा तब हम चीन को चुनौती दे सकते हैं।
जी बिल्कुल। जेके त्रिपाठी जी, फिर किस तरह से चुनौती दिया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो लगातार बयान आ रहे हैं सरकार की तरफ से वो यही आ रहे हैं कि हम छोड़ेंगे नहीं अगर कोई आंख दिखाएगा, जो तमाम बातें आ रही हैं कि कैसे यहाँ पर चीन के सामने हम झुकने वाले नहीं, फिर कैसे चीन पर दबाव बनाया जा सकता है?
देखिए, चीन पे दबाव बनाने के दो तरीके हैं। पहला है इमीडिएट एक्शन और दूसरा है जो कि कहते हैं दूरगामी नीति, जिसको कहते हैं long term policy. Immediate action के तौर पे यह है कि हमारी सेनाएं वहाँ पे सन्नद्ध रहें लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, आगे कोई ऐसा हादसा न होने दें, और इसके साथ ही साथ हम कूटनीतिक तौर पे चीन से बातचीत भी करते रहें, चीन को कूटनीतिक तौर पे भी और अपने मिलिट्री तौर पे भी एंगेज रखें।
जेके त्रिपाठी जी, मैं रोकूंगी आपको। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, गलवान घाटी पर विदेश मंत्रालय का बयान है।
ये तो हुई हमारी
यहाँ पर गलवान घाटी भारत का हिस्सा है, ये विदेश मंत्रालय ने कहा है। गलवान घाटी पर स्थिति ऐतिहासिक रूप से स्पष्ट है। अब ये भारत की तरफ से भी ये बयान आया है कि गलवान घाटी पर स्थिति बिल्कुल स्पष्ट है, गलवान घाटी पर स्थिति इसलिए स्पष्ट है, ये भारत की तरफ से भी बयान आया है। जेके त्रिपाठी जी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। जेके त्रिपाठी जी, अब जाकर भारत की तरफ से यह बयान आया कि गलवान घाटी हमारा है।
जी। अब इस बयान के आने के बाद मेरे ख्याल से विपक्ष में किसी को ये शंका नहीं होनी चाहिए कि सरकार क्यों नहीं बोल रही है, क्योंकि विदेशी मामलों में जहाँ तक बोलने का मतलब है वहाँ विदेश मंत्रालय का जो बयान होता है वही सबसे ज़्यादा आधिकारिक माना जाता है, और इसलिए अब इस विवाद पे विराम लग जाना चाहिए कि सरकार क्यों नहीं बोल रही। तो मैं जो कह रहा था, लॉन्ग टर्म पॉलिसी जो हमारी है, एक तो जैसा कि सारे लोग कहते हैं लॉन्ग टर्म पॉलिसी ये है कि हम सारे और देशों को जो कि चीन के तथाकथित दुश्मन और हमारे मित्र हैं उनको हम अपने पास लें, ऑस्ट्रेलिया,
नहीं त्रिपाठी जी, त्रिपाठी जी,
जेके त्रिपाठी जी सर कुछ बोल
अमेरिका, चीन,
त्रिपाठी जी, त्रिपाठी जी,
जी।
जापान, साउथ कोरिया, फिलीपींस।
त्रिपाठी जी, मैं आपसे एक सप्लीमेंट्री सवाल पूछना चाहता हूँ। आपको मेरी आवाज़ मिल रही है?
एक चीज जी बिल्कुल, उसके बाद पूछेगा। और एक चीज ये कि हाँ मिल रही है, एक चीज ये देखिए कि
मेरा सवाल ये है, आप तो विदेश मंत्रालय में रहे हैं, इस तरह का पोस्चरिंग हमारा जो विदेश मंत्रालय है क्यों बार बार लग रहा है कि पीछे रह जा रहा है, और जो चाइनीज फॉरेन अफेयर मिनिस्ट्री है वो इस मामले में लीड ले रही है इस पूरे विवाद में, हम क्यों उसको ट्रेल ही कर रहे हैं लगातार? जब से ये इंट्रूजन या इन्फिल्ट्रेशन हुआ है तब से लेके अब तक हम लगातार ट्रेलिंग कर रहे हैं, ट्रेलिंग पोजीशन में है।
मिनिस्ट्री जो
हम क्यों नहीं लीड कर रहे हैं, हम क्यों नहीं ऑफेंसिव पोस्चरिंग में है?
नहीं, देखिए
जी
चाइनीज फॉरेन अफेयर्स मिनिस्ट्री जो है वो हर चीज़ को तुरंत इसलिए बयान देती है कि उस पे पीएलए का कंट्रोल होता है, उस पे गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है, और वो हर चीज़ के बारे में वही मुख्य वो वही मुख पृष्ठ होता है। जबकि हमारे यहाँ ऐसा नहीं, हमारे यहाँ अगर विदेश मंत्रालय कोई बयान देता है तो पहले वो सारे तथ्य इकट्ठा करके छानबीन करके तब देता है। इसके लिए आप निश्चित मानिए कि विदेश मंत्रालय ने यह बयान दिया होगा तो चाइना का जो नॉर्दर्न डिवीजन हमारे यहाँ जो चाइना को डील करता है उससे पूरी चीज़ें मंगा करके सारी फाइलें, सारे पुराने रिकॉर्ड्स देख करके तभी ये कहा होगा, क्योंकि विदेश मंत्रालय के बयान में एक भी शब्द इधर से उधर होना बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाता है, इसलिए शायद इसमें देर हुई। तो मैं जो एक चीज़ ये कह रहा था कि देखिए, जैसे आपने कहा कि हमें अपना प्रोडक्शन बढ़ाना चाहिए, सही बात है, बिना उसके कुछ नहीं होगा, क्योंकि और तो और छोड़िए मोबाइल वगैरह तो छोटी चीज़ें हैं, API active pharmaceutical ingredient जो कि बेसिक चीज़ होती है दवाइयाँ बनाने के लिए, हमारी नीड का, हमारी आवश्यकता का 88% चीन से आता है कच्चा माल उसका, जिस पे दवाइयाँ बनती हैं। सोचिए हम ये क्यों नहीं बना सकते। कुछ कंपनियों ने बनाना शुरू किया, लेकिन सरकार को इसके मामले में आगे आकर के तुरंत पहले इस चीज़ के लिए कोशिश करनी चाहिए कि ये जो जिससे जीवन रक्षक दवाइयाँ बनती हैं उसका कच्चा माल कम से कम हमारे यहाँ पूरी तरह से उत्पादित हो, हम उसके लिए चीन पर न निर्भर रहें।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए, समय देने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए। अब देखना होगा कि आगे इस पर क्या कुछ और अपडेट होंगे, ये आपको बताते रहेंगे, क्योंकि अब विदेश मंत्रालय की तरफ से भी ये बयान आया है, गलवान घाटी हमारा है, ये बयान। अब चीन की तरफ से और क्या रिएक्शन आते हैं, तमाम अपडेट्स देखते रहिए जनतंत्र टीवी पर। फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला जारी है।